Esculentum. नमस्कार, मैं Dr. Lal Ratnakar Singh आज आपको जिस पौधे के बारे में बताने जा रहा हूँ उस पौधे का नाम है Fagopyrum esculentum, जिसे झारखंड में Ugal साग के रूप में जानते हैं लोग, और Kuttu के नाम, Kuttu नाम से भी यह काफ़ी प्रचलित है। यह हमारे परिवेश में पाया जाता है, वीड के रूप में उगता है, अति पौष्टिक है, औषधीय है और इसका उपयोग जानकारी के अभाव में ज़्यादातर लोग नहीं कर पाते हैं। तो आइए आज हम बताते हैं Kuttu या Ugal साग के बारे में, जिसे Fagopyrum esculentum कहा जाता है। इस वीडियो में यह साग कहाँ उगता है, कैसा दिखता है, इसे हम कैसे पहचानेंगे, इसके पौष्टिक गुण क्या-क्या हैं, औषधीय गुण क्या-क्या हैं और इसका उपयोग हम कैसे करेंगे, इसके बारे में आपको बताएँगे। इस साग का बॉटनिकल नाम है Fagopyrum esculentum, जो पॉलीगोनेसी फैमिली का सदस्य है। अंग्रेजी में इसे Common Buckwheat के नाम से जाना जाता है। हिंदी में इसे Kuttu, Kutu, Kotu, Kuktu या Ugal साग के रूप में जाना जाता है। असमीज में Doron, कन्नड़ में Kaadu Godhi और नेपाली में Paphar के नाम से यह प्रचलित है। यह पौधा सीधा और खड़ा पौधा होता है, जो छोटा पौधा, वार्षिक पौधा है, ऊंचाई एक मीटर तक हो सकती है। यह व्यर्थ पड़ी खाली जमीनों में खरपतवार के रूप में उगता है और वर्ल्ड के बहुत से पार्ट्स में इसके औषधीय गुणों को देखते हुए, इसके पौष्टिक गुणों को देखते हुए इसकी खेती की जाने लगी है। इस पौधे का स्टेम जो होता है वो रिब्ड होता है, लाल रंग का होता है, चिकना होता है या बहुत कम रोए पाए जाते हैं। पत्तियां ट्रायंगुलर होती हैं, तीर के आकार की होती हैं। इसे हार्ट के आकार का भी माना जा सकता है। डेढ़ से दस सेंटीमीटर लंबी, एक से आठ सेंटीमीटर चौड़ी होती हैं। लीव्स में डंठल होती है और डंठल की लंबाई 0.5 से 2 सेंटीमीटर लंबी होती है। पौधे में जो पत्तियां नीचे की तरफ होती हैं उनमें बड़ी डंठल होती है और जैसे जैसे ऊपर की पत्तियों की तरफ बढ़ते हैं डंठल छोटी होती जाती है। इस पौधे के फ्लावर या तो सफ़ेद होते हैं या पिंक होते हैं और यह कोरिम्ब पुष्प विन्यास के रूप में पौधे पर लगे हुए होते हैं। पौधे के प्रत्येक पुष्प में पांच पेटल्स पाई जाती हैं। फ्रूट नट्स प्रकार के होते हैं, थ्री एंगल्ड होते हैं, ब्राउन कलर के होते हैं, चिकने होते हैं और दोनों सिरों पर ये नैरो हो जाते हैं। प्रत्येक फल में एक सीड पाया जाता है और यह सनफ्लावर सीड की तरह ही होते हैं और इनके सीड को पीस करके उससे आटा बनाया जाता है जिसका उपयोग किया जाता है। फ्लावरिंग इसकी मई से सितंबर के बीच में होती है।
अब इसके सीजनल अवेलेबिलिटी के बारे में और मोड ऑफ कंजम्पशन के बारे में अगर हम देखें तो यह गर्मी के महीने में मिलता है। पत्तियाँ और इसकी छोटे शूट्स को कलेक्ट किया जाता है, रोस्ट करके खाया जाता है, साग के रूप में बना करके खाया जाता है और इसकी कच्ची पत्तियों को भी सलाद के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। इस Buckwheat जो है वो विभिन्न रूप से उपयोग में लाया जाता है, जैसे कि इसके पूरे बीज का उपयोग किया जाता है। बीज के अतिरिक्त बीज को पीस करके उसका आटा बनाया जाता है जिसका उपयोग किया जाता है। इसके बीजों को अंकुरित करके खाया जाता है जो अति पौष्टिक माने गए हैं। और सबसे बड़ा उपयोग इसका हनी के रूप में होता है। उपयोग में करने के तरीकों के बारे में अगर हम देखें तो इसके पौधे जो जर्मिनेट करते हैं उसको जर्मिनेशन के तीन सप्ताह के अंदर उसका जूस काफ़ी लाभप्रद माना गया है। यंग शूट्स को खाया जाता है, स्प्राउट्स को अंकुरित होने के 48 घंटे बाद खाया जाता है और इसका शहद मेजर बाई प्रोडक्ट है जो कि डार्क कलर का होता है, तीखा होता है और इसको मुख्य रूप से पेस्ट्रीज को मीठा करने के लिए इसके शहद का उपयोग होता है। एक हेक्टेयर Buckwheat में औसतन 125 किलोग्राम शहद प्रोड्यूस किया जाता है। Common Buckwheat या Fagopyrum esculentum जो है ये ग्लूटन फ्री अनाज माना गया है और इसकी पॉपुलैरिटी इसलिए बढ़ रही है कि ये लो कैलोरी वैल्यू वाला होता है और ये न्यूट्रिएंट रिच हेल्दी फूड माना गया है। न्यूट्रिएंट्स को अगर हम देखें तो इसमें भारी मात्रा में प्रोटीन, फैट, स्टार्च, मॉइस्चर मिलता है जो इसके सभी भागों में, लीव्स में, ग्रोथ्स में, फ्लोर में पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है। सबसे अधिक प्रोटीन पत्तियों में पाई जाती है बाईस दशमलव सात जीरो परसेंट और फैट की मात्रा इसमें काफ़ी कम होती है, इसी कारण से इसे अति पौष्टिक माना गया है। अब मिनरल कंपोनेंट्स देखें तो इसमें प्रति 100 ग्राम प्लांट में या साग में 110 मिलीग्राम कैल्शियम, 390 मिलीग्राम मैग्नीशियम, 330 kilogram milligram phosphorus, 450 milligram potassium, 0.95 copper, 4 iron, 3.37 manganese और 0.87 मिलीग्राम जिंक पाया जाता है। इसके औषधीय गुणों को जानने के पहले आवश्यक है कि ऐसे पौधे जो अति पौष्टिक और स्वादिष्ट हैं, इनको जानकारी के अभाव में हम उपयोग नहीं करते हैं। यदि आपको इनमें रुचि है तो आप अवश्य इस चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसे पौधों के बारे में इसमें काफ़ी जानकारियाँ उपलब्ध कराई गई हैं और समय-समय पर कराई जाती हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को शेयर करें।
आइए अब जानते हैं औषधीय गुणों के बारे में। तो इसके औषधीय गुणों में मुख्य रूप से फाइटोकेमिकल्स जो इसमें पाए जाते हैं, जैसे flavonoids, amino acid, alkaloids, phlobatannins, tannins, anthraquinones, ये सभी फाइटोकेमिकल्स इसको औषधीय गुण प्रदान करते हैं। यह Anti-oxidant पौधा माना गया है। यह गुण इसमें फ्लेवोनॉइड्स के कारण ही होता है और जो कि इसके सभी में ग्रेन्स में, सीडलिंग्स में और ग्रीन लीव्स में पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है। इस यह Anti-tumor माना गया है क्योंकि इसका जो फ्लावर और लीव्स का एक्सट्रैक्ट है वो ट्यूमर सेल्स के प्रोलिफरेशंस को रोकता है। यह Anti-inflammatory भी माना गया है। इसमें विशेष रूप से जो अंकुरित बीज होते हैं वो काफ़ी अधिक Anti-inflammatory माने गए हैं और ऐसी तमाम बीमारियाँ जो जो इन्फ्लेमेटरी डिजीज़ मानी गई हैं उसमें यह बहुत कारगर औषधि के रूप में उपयोग किया जाता है। यह Hepatoprotective यानी लीवर को प्रोटेक्ट करता है। इसके जो अंकुरित बीज हैं उसमें र्यूटिन नाम का एक कंटेंट पाया जाता है और क्वेरसिट्रिन, ये दोनों तत्व जो हैं वो एंटी फैटी लीवर एक्टिविटीज़ को बढ़ाते हैं और ये ट्राइग्लिसराइड को सिग्निफिकेंटली रिड्यूस करते हैं, टोटल कोलेस्ट्रॉल को रिड्यूस करते हैं, जिससे कि लीवर को यह स्ट्रेंथन करते हैं। यह Anti-diabetic भी माना गया है क्योंकि इसका जो आटा होता है उसमें एक इम्यूनो शुगर फैगोमीन पाया जाता है। फैगोमीन जो है वो ग्लूकोज अपटेक को इनहिबिट करता है, ग्लाइसेमिक इंडेक्स जो कार्बोहाइड्रेट का होता है उसको रिड्यूस करता है और जिसके कारण ब्लड शुगर लेवल को यह कम करता है और डायबिटीज को कंट्रोल करने में बहुत कारगर भूमिका निभाता है। इसमें Anti-bacterial गुण पाए जाते हैं जो रूट में, स्टेम में, लीफ और फ्लावर सभी में समान रूप से पाए जाते हैं। सबसे बड़ा उपयोग इसका जो होता है वो हार्ट हेल्थ के लिए होता है। Buckwheat में सबसे बड़ा गुण है कि यह ब्लड वेसल्स की इलास्टिसिटी को बढ़ाता है, जिसके कारण आर्टरीज का हार्डनिंग को ये रोकता है। रिसेंट स्टडीज में पाया गया है कि इसका यह गुण जो है वो इसके अंदर पाए जाने वाले फ्लेवोनॉइड र्यूटिन के कारण होता है, जो इसमें पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है। अब ये डिप्रेशन को भी रोकता है क्योंकि इसमें 70% स्टार्च जो और सोल्यूबल और इनसोल्यूबल Fiber पाए गए हैं, जो बहुत धीरे-धीरे कार्बोहाइड्रेट को एब्जॉर्ब करते हैं। धीरे-धीरे एब्जॉर्प्शन के कारण यह कंटिन्यूअस जो है ब्रेन को शक्ति प्रदान करता है। इसका विटामिन बी भी इसकी, इसकी एफिशिएंसी को बढ़ाने और नर्वस सिस्टम को मजबूत करने में अपनी भूमिका निभाता है। इसके अलावे इसमें एक लाइसिन नाम का तत्व पाया जाता है जो अमीनो एसिड है। यह तत्व बाकी सभी अनाजों में बहुत ही कम मात्रा में होता है, इसमें यह काफ़ी मात्रा में पाया जाता है, जिसके कारण यह नर्वस सिस्टम को स्ट्रेंथ प्रदान करता है। यह मोटापे को भी रोकता है और उसके ट्रीटमेंट में सहायक होता है। फैगोमीन जो इसमें पाया जाता है वो भूख को कम करता है और इसमें रियूटिन नाम का तत्व जो है वो लो कोलेस्ट्रॉल लेवल को रखने में और हाइपरटेंशन को रोकने में बड़ी भूमिका निभाता है। यह No Gluten Food के रूप में जाना जाता है। बकवीट में बाकी अनाजों की तरह आ, आ, नहीं है, क्योंकि यह इसमें कुछ अमीनो एसिड्स पाए जाते हैं जैसे कि लाइसिन और मेथियोनिन, जो बाकी अनाजों में नहीं पाए जाते हैं। यह इसे No Gluten करेक्टर प्रदान करते हैं। यही कारण है कि इसे सेलियक पेशेंट के लिए बहुत न्यूट्रिशियस फूड माना गया है। इसके अलावा ये ब्लीडिंग गम्स को रोकने में बहुत कारगर भूमिका निभाता है, क्योंकि ये कैपिलरीज को स्ट्रेंथन करता है और उनकी फ्रेजिलिटी, परमिएबिलिटी और स्वेलिंग को डिक्रीज करता है, जिसके कारण ब्लीडिंग गम्स में यह दवा के रूप में कारगर होता है। और विटामिन बी, क्वेरसिटिन और र्यूटिन के कंटेंट जो हैं ये भी इसमें काफ़ी सहायक होते हैं। तो आज हमने इस पौधे के बारे में जाना, इसके गुणों के बारे में जाना जो हमारे आसपास मिलता है, अति पौष्टिक है, औषधीय है और जानकारी के अभाव में हम इसका उपयोग नहीं कर पाते हैं। यह पौधा चूंकि वीड के रूप में उगता है, अब इसका कल्टीवेशन भी किया जाने लगा है। इसका अगर हम उपयोग करें तो यह हमें न्यूट्रिशनल सिक्योरिटी भी प्रदान करेगा, क्योंकि यह नेचर ने हमें गिफ्ट के रूप में प्रदान किया है। इस तरह के वीडियो को देखने के लिए आप चैनल के लिंक पर जा कर के इसको देख सकते हैं। लिंक इस स्लाइड के ऊपर दिया गया है। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।